तो वक्त है टुकड़ी सेक्शन का। विवादों से जिसका हर तरह का नाता हो, विवाद खुद उसके घर आता जाता हो, उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम kangana ranaut कहेंगे। kangana ranaut ने सोशल मीडिया पर जब से एक्टिव मोड संभाला है तब से विवादों की झड़ी लगा रखी है। हालांकि पतझड़ भी आया जब उनका Twitter अकाउंट सस्पेंड हो गया। खैर, ऋतिक रोशन से शुरू हुई कंगना की कहानी अब जाकर हफ्ता भर हफ्ता नया टॉपिक लेकर आती है। तो आज खास यह है कि कंगना ने Instagram पर एक पोस्ट किया। पोस्ट में लिखा है कि मैं सबसे ज्यादा tax देने वाले स्लैब में आती हूं और अपनी इनकम का पैंतालीस फीसदी tax के रूप में देती हूं, जबकि मैं सबसे ज्यादा tax देने वाली एक्ट्रेस हूं, लेकिन काम ना होने की वजह से मैंने अब तक अपने बीते साल का आधा tax नहीं भर पाया है। ऐसा मेरे जीवन में पहली बार हुआ है कि मैं tax भरने में लेट हुई, लेकिन सरकार मेरे पेंडिंग tax के पैसे पर ब्याज लगा रही है। फिर भी मैं इस कदम का स्वागत करती हूं। व्यक्तिगत तौर पर हम सबके लिए कठिन समय हो सकता है, लेकिन साथ में हम वक्त से ज्यादा मजबूत हैं। तो कुल जमा बात यह है कि कंगना बीते साल का पूरा tax नहीं दे पाई हैं। सामान्य सा पोस्ट है, लेकिन समस्या यह है कि कंगना को आप पसंद कर सकते हैं, नापसंद कर सकते हैं, लेकिन आप उनको इग्नोर नहीं कर सकते। तो ऐसे में इस पोस्ट को लेकर भी एएनटी गलियारा रोशन हो चुका है। वैसे पोस्ट तो पोस्ट, उनका वीडियो भी वायरल हो रहा है। वो मुंबई के अपने ऑफिस पहुंची थी, हाँ वही ऑफिस जिसे बीते साल बीएमसी ने आधा आधा ढहा दिया था। वो जब वहां पहुंची तो फोटोग्राफर्स ने उन्हें पोज देने के लिए कहा। इसके बाद उन्होंने सीधे सीधे फोटोग्राफर्स से कहा कि वो यहां अपना काम करने आई हैं। तो बस इतनी सी बात और वीडियो हो गया वायरल। तो फिलहाल kangana ranaut का एक वीडियो और एक पोस्ट धड़ल्ले से वायरल हो रहा है, जिसको लेकर एएनटी गलियारा रोशन है, तमाम चर्चाओं का बाजार भी गर्म है। तो ऐसी वीडियोस को देखने के लिए आप लगातार News World India के साथ जुड़े रहिए। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें तो यहां पर हैं ही। इसके अलावा खबरों को पढ़ने के लिए आप हमारी website news world India dot com पर भी जा सकते हैं। धन्यवाद।